गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम kathputli नामक पाठ पढ़ेंगे। kathputli यानी पपेट। यहाँ पर चित्र में देखिए बहुत सारे खिलौने दिखाई दे रहे हैं। हाथी और दो तीन लड़कियाँ, इस तरह के सारे खिलौने हमें दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर प्रश्न देखिए, चित्र में क्या दिखाई दे रहे हैं? खिलौने। चित्र में दिए गए खिलौने के बारे में बताइए। हाथी है, हाथी पर एक जो हाथी चलाने वाला है, हाथी का चित्र खिलौना है और तीन लड़कियों के चित्र है और व्यक्ति और स्त्री का भी खिलौना यहाँ पर दिखाई दे रहा है। बच्चे खिलौने क्यों पसंद करते हैं? बच्चे खिलौने बहुत पसंद करते हैं, उससे बातें करते हैं, उससे इस तरह उन्हें उनका मन उसी में मन लुभाता है और बहुत ही आनंद प्रकट करते हैं खिलौनों से। कविता देखिए। kathputli गुस्से से बोली, बोली ये धागे क्यों हैं मेरे पीछे आगे, इन्हें तोड़ दो, मुझे मेरे पाँवों पर छोड़ दो। kathputli यह कहती है कि पपेट कहती है कि मुझे क्यों इस तरह धागों से आगे पीछे बांधा हुआ है, तोड़ दो और मुझे आज़ादी से रहने दो, मुझे अपने पैरों पर छोड़ दो, इस तरह kathputli कह रही है। सुनकर बोली और और कठपुतलियाँ कि हाँ, बहुत दिन हुए हमें अपने मन के छंद छुए। यह सुनकर दूसरे कठपुतलियाँ भी कहती है कि हाँ, हमें बहुत दिन हुए हैं अपने मन के छंद छुए, मतलब हम अपने हाथों पैरों से खुद चलना चाहते हैं, हमें क्यों इस तरह बांधा हुआ रखा है। मगर पहली kathputli सोचने लगी, एक ऐसी इच्छा मेरे मन में जगी। तो यहाँ पर पहली जो kathputli है उसने ऐसा क्यों सोचा होगा, ऐसा क्यों कहा होगा, इस तरह उसके मन में यह प्रश्न जगा। इसके कवि है भवानी प्रसाद मिश्र जी। तो यहाँ पर इस कविता के बारे में थोड़ा बहुत यहाँ पर सार दिया गया है। इस कविता में कठपुतलियाँ स्वतंत्रता की इच्छा से स्वयं अपनी बात व्यक्त कर रही है। उनके समक्ष स्वतंत्रता को साकार बनाने वाली चुनौतियाँ हैं। धागे में बंधी हुई कठपुतलियाँ पराधीन हैं। इन्हें दूसरों के इशारे पर नाचने से दुख होता है। कठपुतलियों को दूसरों के इशारों पर नाचना बहुत दुख होता है। दुख से बाहर निकलने के लिए एक kathputli विद्रोह कर रह देती है। विद्रोह मतलब उनके अगेंस्ट करना।
यहाँ पर वह अपने पाँव पर खड़ी होना चाहती है। कठपुतली अपने पाँव पर खड़ी होना चाहती है। उसकी बात सभी कठपुतलियों को अच्छी लगती है, परंतु स्वतंत्र रहना कौन नहीं चाहता। लेकिन जब पहली कठपुतली पर सबकी स्वतंत्रता की जिम्मेदारी आती है, वह सोच समझकर कदम उठाना ज़रूरी समझती है। अगर नहीं माना तो सारे कठपुतलियों को परेशानी आ सकती है। इसीलिए कभी भी अगर हम सभी की जिम्मेदारी लेते हैं तो सोच समझकर जिम्मेदारी कदम उठानी चाहिए। तो बच्चों, मैं आशा करती हूँ कि आपको यह पाठ समझ में आया हो। आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने मित्रों को शेयर कीजिएगा और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।